Hello friends, welcome to NS classes. My name is Neetu. आज हम बात करेंगे आपकी EMRS यानी कि एकलव्य मॉडल स्कूल के बारे में। आप सबको पता है कि यहाँ पर कुछ टाइम पहले ही आपकी वैकेंसी आउट हुई थी तीन हज़ार चार सौ सेवन नाइन के पद पर, यानी कि चौंतीस सौ नवासी उनासी के पद पे जो है यहाँ पर वैकेंसी आउट हुई थी, ठीक है। तो जो है आप लोगों के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है क्योंकि जो इसकी डेट है वो एक्सटेंड कर दी गई है, ठीक है। बहुत सारे बच्चे फॉर्म नहीं भर पाए थे, क्यों? क्योंकि भाई यहाँ पर एक रूल लागू था EMRS के अंदर, एकलव्य पब्लिक स्कूल के अंदर, कि भाई आपके पास अगर डोमिसाइल है तभी जो है आप फॉर्म को भर सकते हो। मतलब जिस स्टेट की वैकेंसी है, अगर हरियाणा में वैकेंसी है तो आपके पास हरियाणा का डोमिसाइल होना चाहिए, राजस्थान की वैकेंसी है तो राजस्थान का डोमिसाइल होना चाहिए, एमपी की वैकेंसी है तो आपके पास एमपी का डोमिसाइल होना चाहिए, ऐसे ही, ठीक है। ये जो वैकेंसी है ये आपकी सेंट्रल वैकेंसी है। कैसी वैकेंसी है? सेंट्रल वैकेंसी है। और अगर आपने अभी तक फॉर्म को नहीं भरा था तो आप लोगों के लिए खुशखबरी ये है कि डेट तो एक्सटेंड हुई है, मतलब थर्टी फर्स्ट मई तो डेट एक्सटेंड हो गई। साथ में क्या एक्सटेंड हुआ है? साथ में ये भी एक्सटेंड हुआ है कि डोमिसाइल सर्टिफिकेट जो है, जब आप एप्लीकेशन फॉर्म को सबमिट कर रहे हो, जब आप एप्लीकेशन फॉर्म को भर रहे हो, उस टाइम पे डोमिसाइल की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। जब आप वहाँ पर इंटरव्यू दोगे, जब आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, जो भी आगे का जो फर्दर प्रोसेस होगा, उस टाइम पे आप जो आपको जो है डोमिसाइल दिखाना है। उससे पहले आपके पास डोमिसाइल हो या ना हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। समझ में आया भाई? यानी कि अब जो है आप आराम से फॉर्म भर सकते हो। अगर आपका आप चाह रहे थे डोमिसाइल बनवाना और आपका नहीं बना था तो साथ में एक महीना डेट एक्सटेंड हो गई, साथ में आपके डोमिसाइल की भी, डोमिसाइल के लिए भी छूट दे दी है। यानी कि आपको जो है जब आप फॉर्म भर रहे हो आपको जो है डोमिसाइल की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। साथ में ही एक ये भी बड़ा नोटिस आया है कंप्यूटर साइंस वालों के लिए EMRS में से कि भाई उनके लिए जो सिलेबस है, क्योंकि सिलेबस मेंशन नहीं था, तो जो कंप्यूटर साइंस वाले बच्चे हैं उनका सिलेबस क्या होगा? उनका सिलेबस जो है वो N C R T, N C R T twelfth class की, और अगर हार्ड लेवल की बात करें तो अप टू ग्रेजुएशन लेवल, ठीक है। तो ग्रेजुएशन लेवल तक आपको पढ़ना है, जो भी आपने सब्जेक्ट्स करे हैं वो आपका जो है सिलेबस है, ठीक है। बाकी हम डिटेल में देख लेते हैं। देखो हम इसको एक्सप्लोर करके देखते हैं तो आपको और अच्छे से क्लियर आउट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर हम चलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखो, आपको कंप्यूटर साइंस वालों के लिए स्पेशल ही नोटिस लिखा है, the syllabus for subject knowledge part six in respect of PGT IT CBSE unrevised दो हज़ार बीस इक्कीस computer science and information practice syllabus for class twelfth with difficulty level up to graduation, ठीक है। ग्रेजुएशन लेवल तक जो है आपका सिलेबस रहने वाला है। तो आप देख लो भाई ट्वेल्थ क्लास में आपका क्या है, पाइथन आती है, ठीक है, डिजिटल है, डी बी एम एस है, कंप्यूटर नेटवर्क है, डिजिटल है, ठीक है। तो ये सब्जेक्ट है, साथ में जो आपका ग्रेजुएशन तक है कंप्यूटर नेटवर्क और ये सारी चीज़ें जो हैं आपकी ऐड ऑन हो जाएंगी, ठीक है। ये अप्लाई करने का लिंक है, अगर आपने अभी तक अप्लाई नहीं किया था तो बिल्कुल आप अप्लाई कर सकते हो। एक बार मैं आप इसका आपका इसको पहले वाला जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो भी दिखा देती हूँ कि कौन-कौन से सब्जेक्ट में जो है वैकेंसी आउट हुई थी, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो डेट जो है वो आपकी 31 मई तक एक्सटैंड हो गई है और फीस भरने की जो डेट है वो आपकी 1 जून हो गई है, ठीक है। डोमिसाइल सर्टिफिकेशन बोला है कि at the time of submission of online application form is not necessary at the stage, the same will be verified by the concern authority at the time of interview. जब इंटरव्यू होगा तब जो है आपको जो है डोमिसाइल दिखाना है, ठीक है। एक्सटेंडेड डेट जो है वो एक्सटेंड हो चुकी है, ठीक है। और साथ में जो है कंप्यूटर साइंस वालों के लिए भी अलग से जो है बता रखा है कि आपको जो है क्या सिलेबस करना है, ठीक है। क्लियर है भाई? I hope आपको सारी चीज़ें क्लियर आउट हुई होगी। एक बार पहले के नोटिफिकेशन भी देख लेते हैं कि किस में किस कितनी कितनी वैकेंसी है, ठीक है। हाँ जी, ये था आपका, अ, ministry of tribal affairs to fill 3479 vacancies Eklavya model residential school, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो आंध्र प्रदेश प्रिंसिपल की 14 वैकेंसी थी और वाइस प्रिंसिपल की 9 थी, पोस्ट ग्रेजुएशन टीचर की कोई नहीं थी, टीजीटी की थी यहाँ पर 97। और ये जो वैकेंसी है आपकी, ठीक है, ये जो वैकेंसी है आपकी ये जो है वो सिक्स्थ क्लास से लेके ट्वेल्थ क्लास तक है, क्योंकि यहाँ पर प्राइमरी लेवल नहीं है भाई इनमें, ठीक है। ये चीज़ आपको क्लियर होनी चाहिए। छत्तीसगढ़ में प्रिंसिपल, वाइस प्रिंसिपल, पीजीटी और टीजीटी की 514 वैकेंसी, गुजरात में 161, हिमाचल प्रदेश में 8 वैकेंसी, झारखंड में 208, जम्मू कश्मीर में 14, मध्य प्रदेश में 1279, यानी कि सबसे ज़्यादा जो वैकेंसी है वो आपकी एमपी के अंदर ही है। महाराष्ट्र में 276, मणिपुर में 40, मिजोरम में 10, ओडिशा में 144, राजस्थान में 316, सिक्किम में 44, तेलंगाना में 262, त्रिपुरा में 58, उत्तर प्रदेश में 79 और उत्तराखंड में 9 वैकेंसी। और टोटल जो आपकी हो जाती है 3479, टीजीटी की nine nineteen four four, PGT की 1244, वाइस प्रिंसिपल की 116 और वाइस प्रिंसिपल की 175। तो ये जो है आपकी टोटल वैकेंसी थी। तो I hope आपको जो है सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर आउट हुई होंगी। ये जो है आपका पहले वाला है, ठीक है। बाकी तो मैंने आपको डिटेल में पुराने वाली वीडियो में भी सारी चीज़ें कवर अप करवा दी थी कि क्या सिलेबस है, क्या क्राइटेरिया है, ठीक है। और जो कंप्यूटर साइंस वाले बच्चे हैं उनके लिए बीएड कंपलसरी नहीं है, अदरवाइज़ बाकी जितने भी बच्चे हैं टीजीटी और पीजीटी के, आपके पास जो है बीएड होना चाहिए, ठीक है। और साथ में 50% मार्क्स भी होने चाहिए और सीटेट का पेपर 2 टीजीटी वालों के लिए क्वालिफाई होना चाहिए, ठीक है। तो सारी चीज़ें क्लियर आउट हो गई होंगी, ठीक है। I hope आपको वीडियो अच्छे से क्लियर हो गई होगी और जिन बच्चों के फॉर्म रह गए थे उन लोगों के लिए अच्छी खुशखबरी है भाई। अगर वीडियो अच्छी लगी हो हमेशा की तरह चैनल को लाइक करो, शेयर करो, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करो। तो फिर मिलेंगे ऐसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू।